चीन ने अमेरीकी संसत की अध्यक्ष नैंसी पेलोसी की यातरा का जोरदार जवाब देने के लिए टाइवान की झे तरफ से नाकेबंदी कर दी है चीन के कई गातव युध पोत, लड़ाकु विमान और मिसाइले टाइवान को ड़ाने के लिए तैनाथ कर दी गए है चीन के इस कदम से दुनिया सहमी हुई है दुनिया को डर सता रहा है कि क्या उसे एक और यूकरेन जैसा संकट जेलना पड़ेगा यूकरेन मुद्दे की तरहे इस थिती में भी पूरी दुनिया की नजर भारत पर है भारत ताइवान के मुद्दे पर भी एक एहम भूमी का निभाने वाला है लेकिन आज आपको ताइवान पर भारत के एक ऐसे कूटनितिक दाव के बारे में बताएंगे जिसके बारे में कई लोग अभी भी अंजान है ताइवान पर भारत की इस रणनिती का तोड़ चीन के पास भी नहीं था दरसल 2020 में भारत ने इतिहास में पहली बार एक ऐसा कदम उठाया जिसके बारे में चीन ने कभी सोचा भी नहीं था आपको बता दे कि साल 2020 में ताइवान की राश्रपती साई इंग वेन के दूसरे शपत ग्रहन समहरों में भारत सरकार के दो वरिष्ट सांसदों ने हिस्सा ले लिया था ये अपने आप में एक बड़ी घटना थी क्योंकि इससे पहले ऐसा कभी भी नहीं हुआ था साई इंग वेन के दूसरे शपत ग्रहन समहारों में दुनिया भर के 41 देशों की 42 हस्तियों ने हिस्सा लिया था जिसमें भारत की तरफ से बीजेपी के दो सांसद मिनाक्षी लेखी और राहुल कस्वान वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये शामिल हुए थी आपको बता दें कि कुरोना महमारी के चलते ये शपत ग्रहन समहारों वर्चूल तरीके से किया गया था पियमोदी और विदेश मंत्री एस जे शंकर की तरफ से इसको लेकर कोई प्रतिकरिया नहीं दी गई थी भारत की मौजूदगी सिर्फ दो सांसदों तक ही रही थी जिसकी वजह से चीन भारत को लेकर चुप रहा लेकिन चीन ने दूसरे देशों के नेताओं के इस कारेकरम में शामिल होने पर कड़ी अपत्ती जताई थी यहां आपको ये जानकारी भी दे दे कि ताइवान की राश्ट्रपती ने 2016 में अपने पहले शपत ग्रहन समहरों में भी भारत को बुलाया था लेकिन उस समय भारत ने उस शपत ग्रहन समहरों से दूरी बनाये रखी क्योंकि उस समय भारत और चीन अपने संबंधों को आगे बढ़ाने की कोशिश में लगे हुए थे लेकिन चीन ने भारत को धोका देते हुए 2017 में डोकलाम विवाद खड़ा कर दिया जिसकी वजह से दोनों देशों के बीच रिष्टे सुलजने की बजाये और खराब हो गए डोकलाम विवाद के बाद भारत ने भी चीन के प्रती अपना रवया और सक्त कर दिया यही कारण है कि चीन को कड़ा संदेश देने के लिए भारत ने 2020 में ताइवान की रश्ट पती के दूसरे शपत ग्रहन समहरों में अपने संसदों को भेज दिया